बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। आज जनाब आप लोगों के लिए एक स्पेशल वीडियो जो है वो पेश खिदमत है और इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे जनाब इन्वेस्टमेंट, कलर, क्वालिटी, सिटीज़ और इसके अलावा मशीन। ये चार से पाँच हमारे टॉपिक होंगे और इन टॉपिक के ऊपर हम लोग जनाब बात करेंगे। और ये टॉपिक जनाब हम लोग हम लोगों ने इसलिए चुने हैं कि काफ़ी सारे लोग जो हैं वो इसके बारे में बात करते हैं, पूछते हैं कि जनाब हम लोग ये नया काम शुरू करना चाहते हैं और इसके लिए हमें किन किन चीज़ों की जो है वो रिक्वायरमेंट है और क्या क्या हमें करना चाहिए। सबसे पहले तो आपको काम शुरू करने से पहले सबसे पहले ये देखना चाहिए कि मार्केट में किस माल की ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो डिमांड है और कौन सा माल जो है वो ज़्यादा मांगा जाता है, कलर किस तरह का मांगा जाता है मार्केट में, क्या चीज़ें। सबसे पहले मार्केटिंग होती है। मार्केटिंग में आप ये जानते हैं कि मार्केट में कितनी इसकी लागत है, क्या इसकी ज़रूरत है, किस तरह से ये माल जो है ये हम मार्केट में सेल कर सकते हैं। देन उसके बाद आता है कि जनाब आप किस शहर में ये जो है वो लगा सकते हैं प्रेस। अब उसके लिए पहले तो बंदा, कोई भी नया बंदा जो है वो ये सोचता है कि यार मैं गुजरात का रहने वाला हूँ या मैं लाहौर का रहने वाला हूँ तो मैं यहाँ पर बड़ी गंदम मिलती है तो हम यहाँ पे लगा लेंगे। मेरा भाई यहाँ इस तरह बिल्कुल नहीं होता। गंदम का जो स्टॉक होते हैं वो हमेशा उन इलाकों में होते हैं जहाँ पर रकबे बहुत ज़्यादा वसी होते हैं। जो सिटीज़ एरिया होते हैं वहाँ पर तो बड़ी कम गंदम होती है, ये खुद बाहर से मंगवाते हैं तो ये किस तरह इधर से प्रेस चलवा सकते हैं। तो उसके लिए सबसे ज़रूरी ये है कि आप इलाके उसका इंतखाब करें जो इलाका वसी हो, जहाँ पर गंदम की काफ़ी ज़्यादा जो है वो मिकदार मिलती हो और भूसे की भी काफ़ी ज़्यादा मिकदार हो, तो वहाँ पर आप ये वीट स्टॉक का जो है वो प्रेस लगा सकते हैं। तो बाकी इसके अलावा जनाब इसमें फिर उसके बाद आ जाता है जनाब कलर। कलर में आपको बिल्कुल जो है वो गुंजाइश नहीं करनी चाहिए। आप ये बिल्कुल ना सोचें कि यार इस इलाके में माल सस्ता मिलता है तो मैं यहाँ पे लगा लूँ, कलर का कोई मसला नहीं, कलर चल जाएगा। अगर आप कलर पर थोड़ा सा भी जो है वो कॉम्प्रोमाइज़ करेंगे तो आपका प्रेस जो है वो चलाना मुश्किल हो जाएगा। सबसे पहले मार्केटिंग, देन सिटी, कौन से सिटी में आप ये लगाना चाहते हैं, कौन सी जगह पे आप लगाना चाहते हैं। फिर उसके बाद जनाब कलर, उसका कलर देखें कि उस इलाके का कलर किस तरह का है। तीसरी चीज़ इसके बाद जनाब आ जाती है आपके पास आपका मशीन, ठीक है। जब आपने मार्केटिंग कर ली, आपने सिटी का तयन कर लिया, आपने उसके अलावा अपना जनाब कलर का कर लिया कि ये कलर बेस्ट है, ये मार्केट में चलता है। फिर उसके बाद चौथी चीज़ आ जाती है इसमें सबसे जो ज़रूरी है वो मशीन। अब मशीन कहाँ से बनवाएं? मशीन बनवाने के लिए दो से तीन सिटीज़ जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा जनाब फेमस हैं। गुजरांवाला, इसके अलावा जनाब लाहौर, लाहौर के पास है सॉरी कसूर, वहाँ पर, इसके अलावा ये चिश्तियाँ में भी बनती है और इसके अलावा एक और जगह है डारा वाला वहाँ पर भी आपको ये मशीन तकरीबन बन जाएगी। उसके इर्द गिर्द काफ़ी सारे मैकेनिक जो हैं वो बैठे हुए हैं, जो इस चीज़ को मिस्त्री, इंजीनियर वगैरह बैठे हैं जो बनाते हैं। एक इसमें और चीज़ है, लोग काफ़ी ज़्यादा सोचते हैं कि ये बाहर से आती है। बाहर से नहीं आती भाई, ये पाकिस्तान मेड मशीन होती है, ये हाइड्रोलिक प्रेस होता है और ये काफ़ी जो है वो इसके तकरीबन सारे पार्ट्स जो हैं वो पाकिस्तान में ही तैयार होते हैं। अच्छा मशीन के बाद अब एक और चीज़ आ जाती है, अब आपने मार्केटिंग कर ली, आपने जनाब कलर का तयन कर लिया, सिटी देख ली, उसके बाद मशीन भी बनवा ली। अब उसके बाद जो सबसे ज़रूरी चीज़ आती है, आप इस मशीन को चलाएंगे कैसे? तो मशीन को चलाने के लिए सबसे ज़रूरी चीज़ जो है वो इसके लिए इंजन है। या आप इंजन लगा सकते हैं या बिजली लगा सकते हैं। जितना डीज़ल महंगा हो चुका है, डीज़ल पर चलाना इसको बहुत ज़्यादा नुकसानदेह है। पहले कभी लोग चलाया करते थे, लेकिन अभी इसको चलाना बड़ा मुश्किल है। उसके लिए आपको ट्रांसफार्मर लगवाना पड़ता है। ट्रांसफार्मर में जनाब इसके साथ मोटर लगती है तकरीबन तीस की, और पच्चीस का ट्रांसफार्मर लगता है, तीस की मोटर लगती है। आ, लेकिन ये है कि तीस की मोटर पच्चीस की भी बंदे मोटर लगाते हैं, तीस की भी लगाते हैं। तो उस हिसाब से इसको एडजस्ट करके इसके साथ चीज़ें लगा के तो इसको चलाया जा सकता है। फिर इसके बाद जनाब को आ जाती है जब आप मशीन चला लेते हैं तो आपने मार्केटिंग जैसे पहले की हुई है, आप उस तरह से इसकी मार्केटिंग अपने कस्टमर्स के साथ आप रब्ता करते हैं, फिर आप अपनी लेबर का अरेंज करते हैं। इस काम में सबसे मुश्किल काम जो है वो लेबर अरेंज करना है। मशीन के ऊपर तकरीबन पंद्रह से बीस बंदे काम करते हैं एक टाइम पे, और उनको माल देना, उनसे माल बनवाना और माल को आगे बेचना, फिर पैसे लाना, ये थोड़ा सा मुश्किल काम है। जो बंदा ये काम कर सकता है वो बंदा इस फील्ड में आ सकता है। बाकी इसके अलावा जनाब बिज़नेस बहुत अच्छा है। इसमें आप के कमाने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। आप की इन्वेस्टमेंट पे डिपेंड करता है आप कितनी इन्वेस्टमेंट इस पे करते हैं, किस हिसाब से आप इस कारोबार को लेकर आगे चलते हैं। और ये बहुत अच्छा और बड़ा जो है वो जायज़ मुनाफे वाला कारोबार है। काफ़ी सारे कारोबार इस पाकिस्तान में इस तरह के हैं जो शुरू शुरू में बड़ा बूम देते हैं, लेकिन ऑन the time जब क्राइसिस आते हैं तो फिर उस टाइम ये कारोबार डाउन होते हैं। लेकिन ये वाहिद एक इस तरह का कारोबार है कि इसमें क्राइसिस आने पर भी ये डाउन नहीं होता, क्योंकि ये सीजनल कारोबार है। सीजनल से मुराद ये है कि गंदम की पैदावार के साथ इसका कारोबार शुरू होता है और जैसे ही जनाब नवंबर दिसंबर आता है तो ये पीक पे आ जाता है। फिर उसके बाद फरवरी में आके ये फिर से जो है इसके रेट फरवरी मार्च के बाद इसके रेट डाउन होना शुरू हो जाते हैं। तो इसके ऊपर कोई ख़ास इस तरह की चीज़ नहीं है कि ये किसी चीज़ के साथ डॉलर की कीमत के साथ या किसी और चीज़ के साथ ये इतना डिपेंडेड हो कि क्राइसिस आया तो उसकी वजह से ये भी डाउन हो। और ये बहुत अच्छा कारोबार है। आ, इसके अलावा इसमें जब बंदे की ग्रिप हो जाती है और इस काम को करने में बंदा माहिर हो जाता है तो फिर बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जो बंदे के लिए नहीं होती हैं। जैसा कि वज़न डिफरेंट साइज़ वगैरह, मशीन के डिमांड के मुताबिक इसको बनाना, इसके लिए पट्टी का रेंज और भी काफ़ी सारी चीज़ें ऐसी आ जाती हैं जिनको करना को ख़ास मुश्किल नहीं होता, वक्त के साथ साथ बंदा उनको सीख जाता है। तो ये कुछ चीज़ें ऐसी हैं को जिनका, जिनके बारे में काफ़ी सारे लोग मुझे पूछते हैं तो मैंने सोचा कि मैं आप लोगों के लिए वीडियो बना दूँ। इसके अलावा भी अगर आपके कोई सवालात हैं तो वो आप मुझसे पूछ सकते हैं। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में हम आपको जनाब इसकी टोटल इन्वेस्टमेंट और इसका मार्केटिंग का तरीका और इसके अलावा जनाब हम आपको स्टॉक वगैरह की जो और क्वालिटी चेकिंग की जो है वो मुतल्लिक बताएंगे कि किस तरह से हम लोग क्वालिटी को चेक कर सकते हैं, स्टॉक किस तरह से किया जाता है और किस तरह से जनाब हम लोग इन्वेस्ट कर सकते हैं इस बिज़नेस में, किस तरह से अपनी इन्वेस्टमेंट को सेफ़ जोन में रख के हम लोग इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो ये कुछ चीज़ें हैं, इन चीज़ों के ऊपर इंशाल्लाह हम नेक्स्ट वीडियो में आपसे बात करेंगे। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको वक्तन फ़वक्तन मिलती रहे। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम।